नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे how to read a plan एक में आपके लिए series start करने माला हूँ उसमें हम देखेंगे अलग अलग तरह के जो भी ड्राइंग है वो कैसे पढ़ने है यह आप से इंजिनियर हो उसे के साथ ही आप अपने घर का भी काम करना चाहते हो अपना घर जो भी डाइमेंशन होगे सबी जो डीटल है ड्राइंग की वह कैसे समझना है वह सब हम इस वीडियो में उसे के साथ ही series में देखेंगे तो चले शुरू करते हैं सबसे पहला जो हमारा वीडियो है वह एक प्लान के बारे में वह प्लान के समझना है वह मैं आपको दिखा देता हूं तो चले शुरू करते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं यह हमारा प्लान है देखेगा जो की टूबेस के प्लानों यहां पर बनवाए हुआ है उसके बारे में हम पूरा डेटल यहां पर जान लेते हैं सबसे पहले देखेगा प्लान किस तरह से बनवाए हुआ सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ जो भी निचे नेम प्लीट दिया होता है यह नेम प्लेट है उसमें क्या क्या हमें डिटेल्स दिया होता है वो देखेंगे प्रह प्रह 피부 आप यहाँ पर होता है उसके बाद ड्राइंग जो की सेंपल प्लान है यहाँ पर जो भी ड्राइंग है उसका नाम यहाँ पर दिया जाता है जो भी आपका सेंटर लाइन होगा उसके साथ इलेक्टरिक्शन ड्राइंग होगा जो की भी आपका ड्राइंग का नेम है वह यहाँ पर दिया जाता है जो कि यहाँ पर हमारा सैंपल प्लान है उसके बाद यहाँ पर नौर्ट डाइरेक्शन दिया हुआ है देख सकते हैं यहाँ पर डाइरेक्शन शूर किया जाता है जो कि बहुत ही इंपोर्टन है डाइरेक्शन के हिसाब से सभी जो वरक है वो चलता है उसके ब कि निया जाता है तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं किस तरह से हमें यहां देख घखेए गा जो grawn ॉर का प्लान है यहां पे ग्रांट फ्लॉॉर का प्लान बनवाए हुआ है इसलिए यहां पे वहां साथ का होगा है पको यहां पर प्रेंट फॉर का नेम है याप इसके बाद यहां पर दिया हुआ है कि बिल्ट अपe एरिया कितना है वहाँ पर mention किया हुआ है जो कि 1150 square feet जो कि square feet में यहाँ पर area mention किया हुआ है देखेगा उसके बाद जो दूसरी चीज में आपको बता देता हूँ यहाँ पर जो dimensions दिये हुए है देखेगा यह जो dimensions से यह हमारा total building का dimensions यहाँ पर दिया हुआ है जो कि यहां से यहां तक देखेगा जो कि लगबग साड़े लगबग जो डाइमेंशन से वह है 34 feet तक समझ लीजेगा इस तरह से वहां पर dimensions दिया जाता है जो भी प्रॉपर वहां पर हमें वर्क करना है dimensions के हिसाब से उसे के साथ यहां पर देखेगा जो भी यहां पर यहां से लेकर करके जो भी यहां तक कहा हमें distance से यहां पर दिया हुआ है जोंकि 35 feet तीने जी यानि लगबग 36 feet वहां पर dimensions है इस तरह से हमें प्रॉपर वहां पर dimensions दिया जाता है उसके बाद यहां पर देखेगा हम आ गए यहां पर पर सकते हैं कि parking यहां पर लिका हुआ है विंदूपर आपकर स्लेब करते हैं उसी आप यहां बोलते हैं तो यहां पर आप अपने वहिकल पार्क कर सकते हैं कि उब और यह जो डॉटेड लाइन से वह आपका स्लैब रहने वाला है जो आपका रूप होता है स्लैब होता है वह यहाँ पे डॉटेड लाइन्स में दिखाया हुआ है और यहां पे एक कॉलम है तो उसके बाद हम जैसे के आगे बढ़ेंगे यहाँ पर हमारा स्टेप सकते हैं इस तरह से स्ट डिये हुए है कि उचके बाद हम आगे बढ़ेंगे तुह हमारा ढ मारा है यहां सब्सक्राइं Hem जो कि living hall यहां प्रिखा हुआ है यह हमारा वोल है totally जो कि living hall का जो size है इसलेया यहाप के दिए हुआ है लिट में होगा ड》 सब्सक्राइब कर देखें से यह दिनेहिकें से गञीरे में द शोल पर exit में Nanos किया जाता है यह पर horizontal distance यानि यहाँ पर जो इस तरह का जो यह जो डिस्टनस है वो है सोला फिट और उसके बाद 14 फिट है वह है साइट का डिस्टन्स इस तरह से वहाँ पर डाइमेंशन दिये जाते हैं पहला वाला जो है वह होरिजंटल और दुसरा वाला जो डाइमेंशन से है वह है वर्टिकल ओके उसके बाद हम यहाँ पर देखेगा जो विंटिलेशन के लिए विंडोस दिये जाते हैं वह कैसे मेंशन करते हैं यहाँ पर यहां पर देखेगा यह window है यहांने बाकिया जो है dark जो है ब्लाइग Link अफिंदिक की वह है दीवा है और बीच में वहाँ पे window है, जो इहां पर जाल से मट्या relacion हैं यह सभी जो है वह वे सोपाशेट्स है और यहां पर फीकमें जो में जो है वह अपर ainsi Er poi.goanna आपका रख सकते हैं ऐसके बाद यहाँ पर ऊपनिंग और यह प्तूर वगारा हुई रहने वाला नहीं टोटल को यहाँ पर ऊपन रहेगा हॉके तो इस तरह साप समझ सकते हैं उसके बाद यहाँ पर हमारा है bedroom bedroom का जो size वह 12 फिट पर 11 फिट का जैसे कि मैंने आपको बताए dimensions जो पहला वाला है वह वर्टिकल है यहाप हमार बेड़ है Windows तो आप यहाँ पर समसकते है मैंने जिसके आपको बताया यह Windows है यहाँ हमारा बेड़ है इस तरह से वहाँ पर अरेंजमेंट किया जाता है यहाँ जो है कबोट दिये हुए है जो भी आप अपने bedroom में कोई भी सामनोगरा होगा वह आप रख सकते हैं उसके बाद यहाँ पर हमारा है dining room जो गी काई पे देखीगा जो staircase है यह जो रिजह से इस तरह से staircase दिखाए लेगा है हम और staircase के नीचे ही हमने वहाँ पर डाइनिंग दिया हुआ है जोगी 12 by 10 feet का यहाँ पर दिख सकते हैं अप मार्क दिया हुआ यहां से आप उपर जाएगे फिस्ट्ट फ्लोर के लिए और यहां पर दखेगा जो भी डॉठेड लाइस है वो सभी डॉटेड लाइन जो है वह आपको दिखते हैं यहाँ यह पर डाइन ञाप और दिया हुआ है इसलिए इसलिए जो सभी टॉटेड लाइस है वो दिये गए है स्टेरकेस के निचे यहां पर देखेगा जो डोर दिया हुआ है तकि वहाइपे वाशिंग के लिए आप उसका यूज कर सके यहापे वाशिंग दिया हुआ है जो कि यहापे देखीगा यहाँ पर हमारा किचन है जो कि 12 फित बाइट वाल लगाँग 12 फित का है उसी तर डाइमेंशन से त्सक्राइश्चन यहाँ दिया हुआ है जो भी वेंटेलेशन देख सकते हैं और दूसरी जो चीज है वहाँ पर कीचन काउंटर देखेगा इस तरह से कीचन काउंटर वहाँ दिखाए जाता है यह हमारा कीचन है ओके तो वेंटेलेशन आपको विंडोस तो समझ में आ गए ओके उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो आप 27 प्रिट का यहाँ पर डाइमेंशन दिये हैं इस तरह के डाइमेंशन शपाव पर दे जाता है डोर के पोजिशन भी आप देख सकते हैं उसी तरह यहाँ पर बेटरूं का साइज है बारव फिट पाग्यारा फिट इस तरह पर मेंशन किया जाता इसे भी डिटेल्स औ ऐँ देख सकते हैं छो दिवार हे उसका जो साइज है 9 इंचे और यह जो दिवार है बातरों का डव्रूरी अजिसी का उसका जो सॉह सकते हैं कि जो आपका थिकृने से वह गम जायता वहांब को दिछता है यह आप कोई डाउट हो यह दियूअब कोई डेटल जो है वो देया जाता है आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सा कौन सा बाहर पर डेटल से उम्मेद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए होगा वीडियो पसंद आथ तो लाइक करें शेर करें हो और हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिगा तो अगली वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ धन्यवाजस्तो